कि दोस्तों अभी जो दनाना गाउं में भार्त गैस के अजनसी थी उस बाई ने जो किसान के मान के उपर गाउं दनाना का जो निव बश्टेंड है उसके उपर अपना एक ओफिस बनाया है और ऑफिस के साथ उसने एक मुहिम भी छेड़ दी है कि आज के बाद किसान किसी भी तरह कि चाहिए वो फैक्ट्री हो चाहिए कोई ओफिस उसका उद्गाटन जो करवा एक मुखेंगे हो उकिसानों के आथों से योगा क्जों कि रात निताओं कि वर अपने बाइचारे के साथ जो उद्गाटन करवाएंगे वह ज्यादा बेंस बुक्य tunisat ये जन सी के उफिस उखाटन करते हैं जाय जायाज़ Mmm yeah it do आज जो दनाना में गैस एजन्सिय जो बारत के नाम चे उसका जो ओफिस दनाना के नए वेस्ट एंड पर खोला गया है उसका क्या प्रपजल और क्या उप बोगताओं को मतलब आप सुई दादो ते हम जो किसान टिकरी बोर्डर पर रहते थे हमने वहां कि रामेन एक चत्र की बड़ी भारी आप तख्लिप में हमारी मुहीं को काम याफिक इस बाई ने कल का था के अंकल जी मैंने किसानों की मांग चोबीट गिंटे के पर रुआत इसने नहें बश्टेट पर ये दुकान खोल गटे और इतना बड़ा कारिया किया एक समाजी कारिया सेवा का हुए इसको हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं, इसने यहां दफ्तर कोल करके कहा है कि केवल रोजी स्टेशन यहां कापी चड़ाओ, और जो भी जे मिदार, किसान, मजदूर, यहां कापी चड़ाएगा, मैं उसकी हर सिलेंडर की डोर डिलेवरी दूआ, वो कर्चा मैं अपने इस बाई की तरह करो, और हर गाओं में यह सुईजादो, जिससे कि मजदूर और किसान, साइकलों पर, सिर्फ पर, बेचारी माताएं और बहेने, दो-दो किलोमेटर दूर से लेड़े जाती हैं, वो सुईजामिल्स के, इसके लिए मैं आप से, सिर्फ मोर्चे की तरफ से, एसकेम की तरफ से, और तिकरी बोर्डर की तरफ से, एवं हर गाओं के नागरी की तरफ से, यह अरगास कटना हूँ, कि हमारी मुहिं को पूरे हरियानवच और पूरे भार्टमस में तुला जाएगा, जै किसान, जै मेरा हिंजुस्तान. आपने जो ये दनाना के नए जो बसड़ा, इसके उपर जो ये आपने ओफिस को लाए, क्या जो आप उमदीलोरी करोगे, उसका चार्ज होगा या नी स्कूल को होगा? और यहां तो फिंचर किलमेटर दूरी थी घाओं से, इसे में आपने पे लेगे बेजनदीक हो जाए, ताकि कस्टमर के तक लिए ना हो, और कम से कम घर के पास बिनिवरी दियने जाओं, इसके मुने इन दो तलात्ते रहें. इननों तो यहां तक किया है, कि जो टिक रिपोर्टर से, जैसे भाई राम पाल है, मैं भीया हूँ, जितने वहां उती देखर के, उनको पकड़ी पहना करके, और फूल वाला उससवागत किया, इस भाई का तो हम तेजर से निखाज करते हैं, भीया.